आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
In this question हमको दे रखा है कि ये थ्री चार्जेज हैं और इसका जो मैग्नीट्यूड है वो q by three, q by three और minus two q by three है। प्लेस्ड किया गया है at point A B C respectively. So in figure take O to be the origin of the circle of radius R and angle दे रखा है, ये angle C, ये वाला सी ए और बी जो दिया है वो 60 डिग्री दिया है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि ये क्या है, ये 90 डिग्री है, तो ये angle कितना होगा, ये होगा 30 डिग्री। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करते हैं कि ये वाला और पर ये वाला लेंथ हम निकाल लेते हैं। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से हमारा ये ट्रायंगल बनेगा। ठीक है, ये क्या दे रखा है, ये वाला लेंथ जो है वो दे रखा है टू आर, क्योंकि ये सेंटर से यहाँ तक ये क्या होगा, रेडियस होगा, और radius R है और ये भी रेडियस है तो ये भी आर है, तो आर आर क्या हो जाएगा, टू आर हो जाएगा। ये angle दिया है सिक्सटी डिग्री, ये नाइन्टी है और ये थर्टी डिग्री है, तो हमको ये निकालना है। ठीक है, ये निकालने के लिए हम यूज कर सकते हैं sine thirty degree is equal to लंब, इसको मान लेते हैं, क्या मानते हैं इसको, बी। ठीक है, ये क्या है, ये है ए और ये है सी, तो लंब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ए सी डिवाइडेड बाई कर्ण ए बी। ठीक है, तो यहाँ से हमको ए बी की वैल्यू पता है, ए सी नहीं पता है, और साइन, साइन थर्टी की वैल्यू पता है, तो ये हो जाएगा one upon two sine thirty की value into A B is equal to A C. ठीक है, तो A C is equal to क्या हो जाएगा, ए बी की वैल्यू क्या है, टू आर डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, टू, तो ये हमको मिल जाएगा आर। ठीक है, जब ये आर हो गया, ये टू आर है, तो ये भी इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। कैसे, इस angle में, अब यहाँ से ले लेते हैं। ठीक है, तो इसको लिखते हैं sine sixty degree is equal to sixty degree अगर है ये तो बेस हो जाएगा, ये परपेंडिकुलर लेंथ हो जाएगी, ये हाइपोटेनस हो जाएगा। तो यहाँ पे हमको मिल जाएगा सी बी या बी सी डिवाइडेड बाई लंब डिवाइडेड बाई कर्ण, तो ए बी हो जाएगा। ठीक है, और ये साइन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू क्या होती है, root three by two into A B is equal to क्या हो जाएगा, बी सी। यहाँ से बी सी की वैल्यू क्या आ जाएगी, बी सी की value root under under three by two into A B की वैल्यू क्या है, टू आर।
तो यहाँ से आ जाएगा अंडर रूट थ्री आर, ठीक है। हमको ये चीज़ पता चल गया अंडर रूट थ्री आर, तो ये क्या हो गया, ये हो गया अंडर रूट थ्री आर और ये हो गया आर। अब हमको क्या निकालना है, फर्स्ट ऑप्शन देखिए, फर्स्ट में दिया है the electric field at point is O is Q by eight pi epsilon R square direct directed along the negative X axis, ठीक है। तो ये पॉजिटिव एक्स एक्सेस है और ये नेगेटिव एक्स एक्सेस है। तो यहाँ पे जो फील्ड है इलेक्ट्रिक फील्ड किससे होगा, यहाँ पे क्या चार्ज है, ए पे जो चार्ज है वो क्यू बाई थ्री है, बी पे क्या है, बी पे भी क्यू बाई थ्री है और सी पे जो चार्ज है वो minus two Q by three है। तो देखिए यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस किस डायरेक्शन में जाएगी, इस डायरेक्शन में, और यहाँ से भी इस डायरेक्शन में। तो दोनों क्या है, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में और विथ सेम मैग्नीट्यूड है। तो क्या होगा, दोनों कैंसिल आउट कर जाएगी। तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, ई चार्ज पॉइंट चार्ज ए और पॉइंट चार्ज बी के वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड सेंटर पे होगा वो जीरो होगा। तो किस चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड होएगा, वो होगा minus two Q by three की वजह से, और ये अपने ही तरफ करेगा तो एक्स एक्सेस के नेगेटिव डायरेक्शन में तो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, लेकिन उसका मैग्नीट्यूड क्या होगा वो देखते हैं। E E C E C is equal to one upon four pi epsilon naught Q, Q क्या है, यह है टू क्यू बाई थ्री और आर हमारा ये radius है, क्योंकि यहाँ सेंटर से इस पॉइंट का जो डिस्टेंस है वो radius है, वो आर हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा Q divided by six pi epsilon R square होगा, ये आर स्क्वायर, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड एक्स एक्सेस के निगेटिव डायरेक्शन में तो है, लेकिन इसका मैग्नीट्यूड जो है वो Q by eight pi epsilon R square न होके Q by six pi epsilon R square है। तो ये क्या होगा, ये ऑप्शन हमारा गलत होगा, ठीक है। अब दूसरे ऑप्शन में दिया है कि the potential energy of the system is zero. Potential energy को मैं यू से डिनोट करता हूँ। तो देखिए यहाँ से यहाँ में जो पोटेंशियल एनर्जी है उसको you one मानता हूँ, इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में जो पोटेंशियल एनर्जी है उसको you to मानता हूँ, और इसके और इसके बीच में जो पोटेंशियल एनर्जी है उसको you three मानता हूँ। अब मैं you one की वैल्यू फाइंड आउट करता हूँ, तो ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q one Q two, Q one Q two क्या है, Q by three into Q by three divided by R होता है। तो आर क्या है यहाँ पे, यहाँ पे आर जो है वो टू आर है। इसके बाद हमको क्यू, इसके बाद हमको क्या निकालना है, you to निकालना है। You to क्या होगा, बी और सी के बीच में जो पोटेंशियल एनर्जी है, तो यहाँ क्या हो जाएगा one upon four pi epsilon naught, ये क्या हो जाएगा minus two Q by three into Q by three और डिस्टेंस क्या है, डिस्टेंस है अंडर रूट थ्री आर, तो ये यू टू हो गया। अब यू थ्री क्या होगा, यू थ्री हो जाएगा one upon four pi epsilon naught, किसके किसके बीच में, सी और ए के बीच में। चार्ज क्या है, minus two Q by three और Q by three divided by R है। तो अब हम क्या करते हैं, इन तीनों को ऐड कर लेते हैं, तो जो potential energy, net potential energy होगा वो sum of U one plus U two plus U three होगा। तो one upon four pi epsilon सब में कॉमन है, तो यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा Q square by three into three into two R plus यहाँ पे माइनस हो जाएगा, ठीक है, माइनस ये हो जाएगा two Q square by nine हो जाएगा, three into three nine under root three R हो जाएगा, और यहाँ पे भी माइनस हो जाएगा और two Q square by nine R हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से हम कॉमन ले सकते हैं one upon four pi epsilon naught, Q square सब में है और आर भी सब में है, ठीक है, और नाइन भी सब में है, तो हम कॉमन ले सकते हैं Q square by nine R common ले लेंगे। तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा वन अपान टू माइनस, यहाँ क्या बचेगा two, okay, divided by under three, और यहाँ पे बचेगा, यहाँ पे बचेगा ओनली टू, ठीक है। तो ये जो है ये नॉट इक्वल टू ज़ीरो है, क्यों, देखिए ये चीज़ हमको पता चल गया कि potential energy of the system क्या है, नॉट इक्वल टू ज़ीरो है। तो ये ऑप्शन क्या होगा, ये ऑप्शन भी गलत होगा, क्योंकि ये बोल रहा है कि potential energy of the system क्या होगा, ज़ीरो होगा, ठीक है। अब देखिए ऑप्शन डी हम डायरेक्टली चूज कर सकते हैं। देखिए पोटेंशियल एनर्जी भी जो होता है वो V one plus V two plus V three होता है। यहाँ से one upon four pi epsilon naught common लेंगे तो वी वन और वी वन क्या होगा, वी वन जो होगा potential energy at point A होगा वो होगा क्यू बाई थ्री, और बी जो होगा वो क्या होगा क्यू बाई थ्री, और सी जो होगा वो minus two Q by three होगा, और ये क्या हो जाएगा जीरो के इक्वल होगा, क्योंकि ये टू क्यू बाई थ्री हो जाएगा, ये minus two Q by three. तो हमारा ऑप्शन ये क्या है, ये भी गलत है, क्योंकि ये पोटेंशियल एनर्जी जीरो आ रहा है और ये बोला कि Q by twelve pi epsilon R होगा, तो ये भी गलत हो गया। अब बोला कि magnitude of force between the charge at C and B is इतना, Q square by fifty four pi epsilon R square. तो ये हमारा करेक्ट ऑप्शन होना चाहिए। तो देखते हैं कैसे होगा। ए बी और सी के बीच में हम फोर्स निकालते हैं, ठीक है। तो F B C is equal to क्या हो जाएगा, F B C is equal to one upon four pi epsilon naught, charge का वैल्यू क्या है, एक पे क्यू बाई थ्री है और एक पे minus two Q by three है, divided by under root three R का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ से मिलेगा one upon four pi epsilon naught Q square, two Q square by nine, और ये जो होगा अंडर रूट थ्री का स्क्वायर जो होगा वो थ्री हो जाएगा और ये आर स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ से ये टू कैंसिल होगा तो ये क्या हो जाएगा, नौ तीन सत्ताईस दूनी चौवन, तो one upon fifty four pi epsilon naught R square, okay, और ये हो जाएगा क्यू स्क्वायर। तो जो फोर्स मिल रहा है बी और सी के बीच में, ये पॉइंट और ये पॉइंट के बीच में जो फोर्स मिल रहा है वो Q by fifty four pi epsilon naught R square मिल रहा है। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो सी होगा, ओके। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, सी होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।